जो भी वेक्ति मेरे इस वीडियो को देख रहे हैं उनसे मैं कहता हूँ कि एवम आईए इसी के साथ अंग्रेजी के शब्द दिस्करेज का हिंदी में क्या अर्थ होता है यह जान लीजिए सबसे पहले यह जानिये की अंग्रेजी भाषा में डिस्करेज शब्द का उप्योग अधिकतर एक क्रिया पद अत्वा क्रिया के रूप में होता है अर्थात एक वर्ब के रूप में होता है एवम डिस्करेज का हिंदी में अर्थ है हतोत साहित करना एवम रोकने का प्रयास क एवं साहसहीन करना, एवं रोखना, एवं निरुटसाह कर देना, एवं निराश करना। उधारण वाक्य है, people who discourage you are not your friends, एवं इस वाक्य का हिंदी में आर्थ है, कि जो व्यक्ति आपको निरुटसाहित करते हैं, वह आपके मित्र नहीं हो सकते। दूसरा उधारण वाक्य है, one should discourage children from using bad words, एवं इस वाक्य का हिंदी में आर्थ है कि व्यक्ति ने बालकों को गंदे शब्दों का उपयोग करने से रोकना चाहिए। तीसरा उधारण वाक्य वह है, जो इस वीडियो के आरम में मैंने आपसे कहा था, एवं you should try to stay away from people who discourage you का हिंदी में आर्थ है कि आपने ऐसे वेक्तियों से दूर रहने का प्रयास करना चाहिए, जो आपको निरुटसाहित करते हैं। इसी के साथ इस वीडियो को यहां तक देखने के लिए आपको धन्यवाद देते हुए मैं इस वीडियो को समाप्त करता हूँ।